इस ट्यूटोरियल में हम Google Sheet के interface के बारे में जानेंगे। Google Sheet बनाने के लिए आपका Google Sheet में अकाउंट होना चाहिए। उसके लिए आप Google Drive के अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर Google Drive में आपका अकाउंट नहीं है तो आप आपके जीमेल आईडी के ज़रिए बना सकते हैं। आपको सिर्फ़ Google Drive sign up web page पर जाकर आपका जीमेल आईडी और पासवर्ड एंटर करें। Google Drive में साइन इन होने के बाद आपका Google Drive का विंडो ओपन मिलेगा, जिसमें दाएँ तरफ़ दिए रेड कलर के न्यू बटन पर क्लिक करें। न्यू बटन पर क्लिक करते ही आपको Google Sheet का ऑप्शन दिखाई देगा, उसे सेलेक्ट करें। एक नई विंडो में Spreadsheet ओपन होगी। इस तरह से आप Google Sheet अकाउंट और फ़ाइल बना सकते हैं। इससे पहले अगर आप Google Docs का इस्तेमाल कर रहे हैं तो Google Docs के फ़ाइल मेन्यू में से न्यू के ऑप्शन में से Spreadsheet को सेलेक्ट करें। आप इस तरह से भी Google Sheet फ़ाइल बना सकते हैं। आपको बाएँ तरफ़ ग्रीन कलर का बड़ा बटन दिया है, जो Google Sheet का होम बटन है। उसके पास में अनटाइटल्ड Spreadsheet लिखा है, वह फ़ाइल टाइटल है। जो अभी अनटाइटल्ड है, उसके बाएँ तरफ़ स्टार और फोल्डर आइकन देखेंगे। स्टार आइकन से आप उस फ़ाइल का महत्व गिन सकते हैं, जिससे उसे ढूंढना सरल हो। फोल्डर आइकन से उसे आप दूसरे कोई फोल्डर में मूव कर सकते हैं, जिसके बारे में जानकारी अगले ट्यूटोरियल में जानेंगे। टाइटल नेम के नीचे आपको मेन्यू बार दिखाई देगा। File, edit, view, insert, format, data, tools, add-ons और हेल्प जैसे मेन्यू दिए हैं। उसके बाद नीचे टूल बार दिया है, जिसमें कैटेगरी ग्रुप दिखाई देगा। यहाँ आपको print, undo, redo, print format का क्विक एक्शन आइकन दिखाई देगा और फॉर्मेटिंग टूल्स जैसे ही कितने टूल्स का समावेश देखेंगे। टूल बार के नीचे फ़ंक्शंस बार देखेंगे, जहाँ डेटा और फ़ंक्शंस ऐड कर सकते हैं। आपको बड़े व्यू पोर्ट में हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस दिखाई देगी, जिसमें हॉरिजॉन्टल लाइंस को रोज और वर्टिकल लाइंस को कॉलम कहते हैं। आपको जो ए, बी, सी, डी वगैरह अल्फाबेट्स दिखाई देंगे, वह अलग अलग कॉलम दर्शाते हैं। दाएँ तरफ़ दिए वन, टू, थ्री, फोर नंबर्स वह अलग अलग रोज दर्शाते हैं।
व्यू पोर्ट में नीचे की तरफ़ शीट से जुड़े ऑप्शंस दिए हैं। व्यू पोर्ट में नेविगेशन के लिए हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्क्रोल्स दिए हैं। ऊपर बाएँ तरफ़ साइन इन अकाउंट और कमेंट तथा शेयर बटन दिया है। दोस्तों, इस ट्यूटोरियल में Google Sheet के interface के बारे में जाना।